So welcome all of you to आज Aspect Vision. तो कैसे हैं हमारे सभी एम्स के स्टूडेंट? तो अब देखिए आज का जो ये वीडियो है बात करने जा रहे हैं AIIMS nursing 2024 की और aiimsparamedical 2024 की। अब एम्स का जो एग्जाम होता है, सभी बच्चों का ये सपना होता है कि मैं एम्स में पढ़ूं, ठीक है, एमबीबीएस ना सही bsc nursing ही करूं या पैरामेडिकल कोर्स ही करूं, ठीक है। तो इसके बारे में बहुत सारे बच्चे लगातार हमसे पूछ रहे थे, तो आज के इस वीडियो में आपको AIIMS nursing और AIIMS paramedical से रिलेटेड सभी जानकारियां मिल जाएंगी। अब क्या-क्या मैं बताने वाला हूं आज के इस वीडियो में, तो सबसे पहले मैं बताऊंगा AIIMS nursing या फिर aiimsparamedical का फॉर्म कब आता है, प्लस इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यानी कि कौन-कौन बच्चे ये फॉर्म भर सकते हैं, इसका एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है, इसके क्या सिलेबसेस रहते हैं, प्लस न्यू syllabus क्या है, और प्रिपरेशन कैसे किया जाए, यानी कि AIIMS nursing और aiimsparamedical का प्रिपरेशन कैसे सबसे बेस्ट वे में किया जाए। तो नमस्कार, मैं अंकित कौशिक आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल Aspect Vision में। सभी बच्चों से मेरा बस एक रिक्वेस्ट है कि सभी बच्चे एक लाइक कर दे बस इस वीडियो को, और कमेंट बॉक्स में आप किस जिले से और किस राज्य से, किस स्टेट से ये वीडियो देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। आपके कमेंट पर कर हमें बहुत अच्छा लगता है, तो एक बार जल्दी से लाइक कीजिए, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको एक एक करके सभी जानकारी देना स्टार्ट करते हैं AIIMS nursing और aiimsparamedical के बारे में, ठीक है। उससे पहले मैं सभी स्टूडेंट को बता देना चाहता हूं, हमारी AIIMS nursing और aiimsparamedical का बैच बहुत जल्द आप लोग के बीच लॉन्च होगा। Plus AIIMS nursing, aiimsparamedical की सभी जानकारी के लिए आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में एम्स का हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, उसे सभी बच्चे जरूर से जरूर ज्वाइन करें। तो जल्दी से जाइए डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में पहला जो पिंड कमेंट है उसको चेक कीजिए, आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। सभी बच्चे जरूर से जरूर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर ले ताकि उन्हें सारी जानकारी मिलते रहे, ठीक है। सबसे पहला जो पॉइंट उठता है कि सर इसका फॉर्म कब आता है, तो AIIMS nursing का बेसिकली जो फॉर्म आता है बाबू, वो आपका फरवरी से मार्च के बीच में आ जाता है। ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कि बोर्ड एग्जाम कब खत्म होते हैं। जैसे बोर्ड एग्जाम खत्म होता है इसका आपका फॉर्म डेट आ जाता है और इसकी जो एग्जाम होती है वो अप्रॉक्स जून महीने में होती है, AIIMS nursing and aiimsparamedical, ठीक है। क्लियर है, ये बात दिमाग में बैठ गया सबका। चलिए अब जो सबसे पहला सवाल है हमारा कि इसमें दो एग्जाम होता है, एक AIIMS nursing 2024 हो गया और एक aiimsparamedical।
अब नर्सिंग तो आप लोग को सभी को मालूम है, 4 ईयर bsc nursing प्रोग्राम, ठीक है, ये आपका रहता है AIIMS nursing में। और पैरामेडिकल में बहुत सारे कोर्सेस रहते हैं, जैसे आपका लैब टेक्नीशियन हो गया, रेडियोलॉजी हो गया, ओटी हो गया, ऑप्टीमेट्री हो गया, अन्य बहुत सारे कोर्सेस रहते हैं। ये हुआ आपका पैरामेडिकल कोर्सेस। तो ये नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए आप लोग जो एंट्रेंस देते हैं वो होता है आपका एम्स का entrance, AIIMS nursing and AIIMS paramedical, ठीक है। अब थोड़ा सा बात करेंगे हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे, यानी कि कौन-कौन से बच्चे फॉर्म भर सकते हैं और कौन-कौन से बच्चे इस एग्जाम को दे सकते हैं। तो पहला जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है आप ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए या फिर अपीयरिंग रहना चाहिए विथ बायोलॉजी सब्जेक्ट, यानी कि चाहे आप पीसीबी से हो या पीसीएमबी से हो, बायोलॉजी सब्जेक्ट होना चाहिए तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और इस एग्जाम को दे सकते हैं। लेकिन यहां पे एक छोटा सा रेस्ट्रिक्शंस है कि बॉयज जो है सिर्फ और सिर्फ पैरामेडिकल का ही एग्जाम दे सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ किसमें, पैरामेडिकल में। वहीं पे गर्ल्स जो है पैरामेडिकल एंड नर्सिंग बोथ का एग्जाम दे सकती है और एडमिशन भी ले सकती है bsc nursing में भी और पैरामेडिकल में भी। तो यहां पे इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है कि अगर आप लड़के हैं तो आपको फोकस किस पे करना है, aiims paramedical 2024 पे, और अगर आप लड़की हैं तो आपको दोनों चीजों पे फोकस करना चाहिए। तो आपका क्या चीज पे फोकस रहेगा एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर लिख देंगे आप लोग। वीडियो को लाइक करते जाएं एकदम, और व्हाट्सएप ग्रुप में मस्त मस्त ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन और चैट बॉक्स दोनों जगह लिंक होगा। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा हम लोग कि सीट कितने हैं, एम्स जो एंट्रेंस लेती है इसमें सीट्स कितने हैं। तो लगभग 900 सीट्स जो है आपको देखने को मिलेंगी bsc nursing में, जो ऑल ओवर इंडिया में जितने भी एम्स हैं सभी में bsc nursing होता है और सभी एम्स के सीटों को मिला के आपको 900 के आसपास सीट्स देखने को मिलेंगे। वहीं पे 269 सीट्स मिलेगी आपको देखने किसमें, पैरामेडिकल में। ये सीट का जो आंकड़ा है बाबू, ये आंकड़ा आपका 2023 का है। लेकिन एक बात मैं आप लोग सभी को बता दूं कि 2023 में भी अप्रॉक्स 120 सीट्स नर्सिंग में ऐड हुए थे और 60-70 सीट के अप्रॉक्स पैरामेडिकल में ऐड हुए थे। तो हम उम्मीद करेंगे 2024 में भी कुछ सीट ऐड होगा। इसकी जैसे जानकारी मिलेगी हम लोग आपको दे देंगे, उसके लिए आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं जो इसका एग्जाम होता है, यानी कि एग्जामिनेशन पैटर्न पे, ठीक है। तो कुल मिला के आपको 100 क्वेश्चंस का ये एग्जाम होता है, यानी कि फिजिक्स के 30 क्वेश्चंस आपको रहेंगे, ठीक है। 30 क्वेश्चन आपको फिजिक्स से पूछा जाएगा, 30 क्वेश्चन आपको केमिस्ट्री से पूछा जाएगा, 30 क्वेश्चंस आपको बायोलॉजी से पूछा जाएगा और 10 क्वेश्चंस आपको जो है जीके से पूछा जाएगा। कुल मिलाकर 100 क्वेश्चंस का आपका ये एग्जाम होता है। इसका जो लेवल होता है यानी कि ये जो बेस्ट होता है वो होता है 11th एंड 12th पे, ठीक है। यानी कि ऐसा नहीं कि सिर्फ आपसे 12th से पूछा जाएगा, ऐसा भी नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ 11th से पूछा जाएगा, आपका दोनों कंबाइंड रहता है। लेवल थोड़े से हाई रहते हैं as compare to state nursing entrance examination. जो आपका स्टेट, जैसे कि आप बिहार वाले जो होंगे वो बीसीसी देंगे, जो यूपी वाले होंगे सीनेट देंगे, राजस्थान वाले रू देंगे, सभी का अपना अपना एग्जाम है। लेकिन उससे syllabus जो है बाबू थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है और syllabus सेम नहीं है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट क्या करते हैं ना कि एक ही बैच निकालेंगे नर्सिंग का, उसको सब में सेल कर देंगे। बिहार वाले तुम भी लो, राजस्थान वाले तुम भी लो, यूपी वाले, सारे में एक ही। ऐसा नहीं होता बाबू, syllabus अलग है, syllabus में बहुत डिफरेंट है, डिफरेंस है, ठीक है। तो आप लोग के लिए बहुत जल्द हमारी टीम Aspect Vision, हर साल की बात है, आप लोग को मालूम होगा कि पिछले साल भी हमने AIIMS nursing का क्लास करवाया था और हमारे बैच से 24 स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ था। और ये हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है कि हमारे इंस्टीट्यूट से 24 स्टूडेंट निकल के आज विभिन्न एम्स संस्थान में पढ़ रहे हैं और रिजल्ट ही हमारी हमेशा प्रायोरिटी रहती है। इसीलिए हर बार की तरह इस बार भी हम लोग AIIMS nursing और aiims paramedical का बैच बहुत जल्द आप लोग के सामने लाएंगे और आप लोग के लिए बेस्ट से बेस्ट प्रिपरेशन करवाएंगे एम्स का। तो कौन-कौन चाहते हैं और कौन-कौन इंतजार कर रहे हैं हमारे AIIMS nursing and AIIMS paramedical batch का, एक बार जरूर जरूर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे ताकि हमें भी पता चले, ठीक है। और तब तक आप लोग को क्या करना है बाबू, तब तक आप लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर ज्वाइन कर लेना है। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों जगह लिंक दिए गए हैं। प्लस कुछ दिनों में एक और वीडियो आएगी मेरी एम्स के ऊपर, जिसमें मैं आप लोग को बताऊंगा कि आपका क्या सही स्ट्रेटजी होगा AIIMS nursing या फिर aiims paramedical क्रैक करने का। तो उस वीडियो को भी आप लोग जरूर जरूर देखिएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा और सारा पॉइंट लगभग कल क्लियर कर दिया आप लोग के लिए कि AIIMS nursing का और aiims paramedical का फॉर्म कब आएगा, इसकी एग्जामिनेशन कब होगी, इसका एलिजिबिलिटी क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, syllabus क्या है और प्रिपरेशन कैसे करें। प्रिपरेशन के लिए आपको इंतजार करना है Aspect Vision के बैच का। और आप लोग चाहते हैं अगर जल्द से जल्द बैच आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर कमेंट करें ताकि हम जल्द से जल्द हम काम कर रहे हैं और बहुत ही धमाकेदार बैच इस बार आप लोग के सामने आएगा और इस बार आप लोग को बहुत धमाकेदार बैच देखने को मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Have a great day and best of luck मेरे सभी स्टूडेंट, बेस्ट ऑफ लक। धन्यवाद।